हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल AddaJobs में, जहां आपको मिलता है जॉब नोटिफिकेशन, फॉर्म फिलिंग और आंसर की से रिलेटेड लेटेस्ट से लेटेस्ट इंफॉर्मेशन। आज मैं आपको दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन ने जो बस ड्राइवर पद की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन निकाली है उसके बारे में बताने वाला हूं। इस वीडियो में मैं आपको इस नोटिफिकेशन से related vacancy, educational qualification, age limit, fees, salary, important date और एग्जाम पैटर्न से रिलेटेड सारे डिटेल्स बताऊंगा। आगे हम Vacancy की बात करें तो इसके बारे में कोई भी जानकारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में अभी नहीं दी गई है और यह जब भी अपडेट होगा हम आपको इस चैनल के माध्यम से बता देंगे। आगे हम एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो कैंडिडेट टेंथ या इक्विवेलेंट पास हो और कैंडिडेट के पास हैवी मोटर व्हीकल का लाइसेंस होना चाहिए और उसे चलाने का तीन साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। आगे हम एज लिमिट की बात करें तो यह 30 मई 2020 को बेस मानकर काउंट होगी और आपकी उम्र 50 साल से कम होनी चाहिए। आगे हम फीस की बात करें तो इसके बारे में कोई भी जानकारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में नहीं दी गई है और मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर कोई फीस नहीं है। आगे हम सैलरी की बात करें तो इसके बारे में कोई भी जानकारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में नहीं दी गई है, लेकिन आपकी सैलरी यहाँ पर पंद्रह हजार रुपए के आसपास होगी। आगे हम इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो एप्लीकेशन फॉर्म डीटीसी ऑफिस में जमा करने का लास्ट डेट है 30 जून 2020 और स्किल टेस्ट का डेट अभी डिक्लेयर नहीं किया गया है। एप्लीकेशन फॉर्म आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आगे हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसके बारे में कोई भी जानकारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में नहीं दी गई है, लेकिन यहाँ पर कैंडिडेट को उनके एकेडमिक क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के बेसिस पे शॉर्टलिस्ट किया जा सकता है और फिर सेलेक्टेड कैंडिडेट्स को ड्राइविंग टेस्ट के लिए बुलाया जा सकता है। तो दोस्तों, आपका हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपका इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड कोई सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमसे संपर्क कर सकते हैं। ऐसे ही जॉब नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल AddaJobs को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। धन्यवाद।